projections या map projections क्या होते हैं? मैप मतलब है मानचित्र, और इसमें projection का क्या रोल है, कैसे मैप बनते हैं। सबसे पहले आपको समझना होगा कि हमारा जो अर्थ है, पृथ्वी, ना तो ये ऐसे बॉल की तरह गोल है और ना ही ये अंडाकार है जिसको हम इलिप्स कहते हैं। दोनों ही शेप में नहीं है, इसका कुछ अलग ही शेप है। लेकिन हम कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से इसको मैप करें, और फिर हमने अलग-अलग सिस्टम्स बनाए, जीसीएस सिस्टम्स, फिर उसके बाद, अ, डब्ल्यू जी एस 84, फिर projection की बात आई। तो अब एक ग्लोब है, हमने किसी तरीके से ग्लोब बना लिया, और इस ग्लोब को अब हमें मैप पे प्रदर्शित करना है। यानी एक्चुअल जो सिनारियो है, जैसे ये कोई लैंड सरफेस है, एक्चुअल सिनारियो तो ये है, लेकिन हम इसको टू डी पे ले जाना चाहते हैं, यानी जो थ्री डी पे जिस तरीके से दिखता है, इसको हम चाहते हैं कि ये टू डी पे कैसे दिखे। तो यहां से यहां तक ट्रांसफर करने की जो पद्धति है, जो प्रोसीजर है, टेक्निक है, इसी को हम projection कहते हैं। जैसे अगर आप यहां पर खड़े हैं और यहां चंद्रमा है, चांद, और फिर चांदनी रात में आप देखेंगे यहां पर, यहां पर आपका एक प्रतिबिंब आएगा, शैडो। तो ये जो शैडो है इसी को तो projection कहा जाएगा, इसी को projection कहा जाएगा। और सारा काम यही हो रहा है कि अर्थ के थ्री डी सरफेस से, तीन डायमेंशनल स्पेस से आपको टू डी यानी कि मैप पे ले जाना है। यहीं से मैप भी बनता है, ऐसे मैप भी बनता है। तो तीन तरीके के मेन projections हैं, cylindrical projection, conical projection, azimuthal projection. अब आपका सवाल होगा कि ये फिर तीन क्यों है, एक ही टाइप का projection क्यों नहीं है? तो इसको मैं बताता हूं आपको। देखिए, ये आपका अभी आपको एक ग्लोब दिखाई देगा। इस ग्लोब को हमने किस तरीके से मैप किया ताकि ये टू डी में आ गया। अब ये थ्री डी सरफेस है और अब ये थ्री डी से टू डी में बन गया। और ये टू डी में जब बना तो इसके लिए एक डेवलपेबल सरफेस लाए हम, और डेवलपेबल सरफेस जो होगा, यानी जिसके ऊपर हम इसको डेवलप करेंगे और फिर मैप में दिखाएंगे, वो या तो सिलेंडर होगा या कोन होगा या फिर azimuthal होगा, जो कि मैं आपको बताता हूं प्लेन है वो। पहली चीज, आप मान के चलिए कि हम शुरुआती दौर में एक सिलेंडर, cylindrical projection की बात कर रहे हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक ग्लोब में सिलेंडर आप कैसे कैसे रख सकते हैं। सिलेंडर क्या होता है? एक ऐसा ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर ये सिलेंडर तो नहीं बना, कब बन गया? हाँ, सिलेंडर इसमें क्या होगा कि सिलेंडर में क्या होता है, दो भाग इसके खुले होते हैं और ये राउंड शेप में होता है। तो अगर हम इस तरीके से सिलेंडर रख दें तो यहां पर क्या होगा, ये जो इक्वेटर है, सेंटर लाइन, ये इसकी इक्वेटर बन जाएगी। लेकिन इसी को इसी को मैं उलट देता हूं। अब मैं क्या करूंगा, यही सिलेंडर को हम ऐसे रख दें, तब क्या होगा, तब ये क्या हो जाएगा, ये आपका ट्रांसवर्स कहलाएगा। हमने इसको 90 डिग्री टर्न कर दिया, 90 डिग्री, इसलिए ट्रांसवर्स हो गया। तो अब सेंट्रल लाइन क्या होगी इसकी, हमारी प्राइम मेरिडियन हो गई, ये इक्वेटर है। अगर ऐसे ना ना रख के, ऐसे ना रख के हम इसको थोड़ा टेढ़ा रख दें, थोड़ा एंगल पे रख दें, तो क्या हो जाएगा ये, इसको हम कहेंगे ऑब्लिक। तो सेंटर लाइन इसकी कोई ग्रेट सर्कल हो जाएगी वाली। अब आपका मेन मुद्दा जो है वो डिस्कस करने का कि भाई इसमें projection का मतलब क्या होता है। तो आप मान के चलें कि यहां पर हमने एक ग्लोब लिया और ये इसकी लॉन्जिट्यूड्स है और ये इसकी लैटिट्यूड है। अब बिल्कुल बीचों बीच में हमने एक बल्ब लगा दिया, या मोमबत्ती भी कह सकते हैं, यानी कोई लाइटिंग सरफेस लगा दी हमने, यहां लगा दी है ना। अब ये लाइटिंग सरफेस जैसे लगा दी और लाइट जला दी, तो ये जो लाइनें, इनका जो इंप्रेशन पड़ेगा इस सरफेस पे, जैसे मैंने आपको बताया ना कि आप यूं खड़े हैं और अगर मैं यहां पर लाइट रखूं तो आपका कुछ प्रतिबिंब कुछ ऐसा आएगा, यहां रखूंगा तो कुछ ऐसे आएगा, इस तरीके का आएगा, यहां रख दूं तो। तो इसी तरीके से जैसे जैसे हम ये डेवलपेबल सरफेस सरफेस इसके ऊपर रखेंगे और बीच में प्रकाश का सोर्स रखेंगे, तो ये जो लाइनें हैं ये अलग अलग तरीके से प्रोजेक्ट होंगी। मतलब ये लाइन इस पे, इस सिलेंडर पे कहाँ आएगी, ये पॉइंट यहाँ पर कैसे आएगा और क्या पॉइंट आएगा, उसी को ये पॉइंट आ गया, मान लीजिए इस ये पॉइंट यहाँ आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से कट करेंगे और खोल देंगे, जैसे यहाँ हो रहा है। कैसे हो रहा है, हमने किया क्या, यहाँ भी दिखाता हूं आपको। पहले यहां पर हमने क्या किया, पहले इसको प्रोजेक्ट किया, फिर कट करके इसको अब ओपन कर दिया। तो ओपन किया तो थ्री डी से टू डी हो गया ये, और ये अंदर इसकी लाइट है। ये बनाने बताने के लिए कह रहा हूं, ऐसा नहीं कि अर्थ के अंदर किसी ने लाइट रख दी। मैं आपको एक बता रहा हूं कि projection क्या होता है। प्रोजेक्ट का projection का सीधा मायना यह है कि ग्लोब से के पॉइंट को आपको प्लेन पे दर्ज करना है। तो कि इसके लिए सर्विस सरफेस क्या हो सकते हैं, एक जैसे मैंने आपको बताया सिलेंडर हो सकता है। तो ये तरीका हो गया कि सिलेंडर से कैसे, या फिर ये कहें कि ग्लोब को सिलेंडर के जरिए कैसे हम प्लेन पर प्रदर्शित करेंगे। अब एक मैंने बताया आपको, बाकी क्या हो सकते हैं, एक बार इसको और थोड़ा सा दर्ज करते हैं।
यहां पर आपने क्या किया कि एक सिलेंडर लगाया। अब यहां पर हल्के से मान के लीजिए कि इसको अपने पेपर को काट दिया, या पेपर हो या जो भी चीज़ इसको काट दिया, फिर इसको ये ऐसे खोल लिया तो ये खुल गया। अब जब खुल गया तो यहां पर ये सिलेंड्रिक, cylindrical projection बन गया। लेकिन अब इसमें खास बात यह है कि जब आप ये सिलेंडर ले रहे हैं तो ये जो भाग है यहां से यहां तक, ये तो बहुत अच्छे से इसका projection आ जाएगा, है ना, यहां से यहां तक ये। अब इस भाग का क्या होगा, इन भागों का क्या होगा? तब लोगों ने कहा अरे ये भाग तो आ ही नहीं रहे ठीक से, प्रोजेक्ट ही नहीं हो पा रहे। तो फिर इन्होंने कहा कि ठीक है, ऐसा एक कोन रखते हैं। तो कोन से क्या होगा कि ये जो वाले जो भाग है ये बहुत अच्छे से आ जाएंगे। तो इसको हम कहते हैं conical projection. कि अब इसमें डेवलपेबल सरफेस, यानी कि एक सरफेस जिसमें यहाँ पर हम अगर लाइट माने एक इमेजिनरी, और वो लाइट से यहाँ का जो ग्लोब का पॉइंट है वो यहाँ प्रोजेक्ट करें और फिर इसे खोल दें, तो जो यहाँ का पॉइंट है वो यहाँ कहीं आ रहा होगा, है ना, समझ गए आप। तो इसको हम खोलेंगे और फिर देखेंगे कैसे आ रहा है। ये कौन हो गया। फिर कुछ लोगों ने कहा ये तो ठीक है, आपने ये वाला भी एरिया कवर कर लिया, ये भी कवर कर लिया, अब ये, ये तो हो ही नहीं पा रहा, दोनों ही सरफेस में, दोनों ही आपके कोन में भी सिलेंडर में ये तो हो नहीं पा रहा। तो फिर किसी ने कहा कि भाई ऐसे करते हैं, यहाँ पर हम ये वाला यूज़ करते हैं, ठीक है, प्लानर, प्लानर azimuthal या प्लानर कह लीजिए इसको। तो यहाँ पर इन्होंने इसको सीधा पोल पे ही रख दिया। अब पोल पे रखा तो जो भी projection आएगा, खास तौर पे ये जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, इसका projection यही होता है। तो जगह जगह पे डिपेंड करता है कि आप जिस जगह पे हैं वहां, वहां के हिसाब से projection होता है। ऐसा नहीं कि केवल एक ही projection हर जगह चलता है। तो फिर इसको जब खोलेंगे तो यहाँ पर आप इस पॉइंट को बता सकते हैं कि ये यहाँ पर कहाँ आ रहा है। अब आपके पास टू डी में आ गया, अब आप इसको, इसको मैप में प्रदर्शित कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक सिलेंडर हो गया, इसको हमने थोड़ा टेढ़ा कर दिया और टेढ़ा कर दिया, फिर उसके बाद सीकेंट कर दिया, फिर उसके बाद एक कोन लिया, कोन को पूरे में लिया या फिर थोड़ा इसको आधा, सीकेंट मतलब होता है ये इसके अंदर से पास हो रहा है, ये ध्यान रखिएगा। इसमें भी क्या किया हमने, अंदर से पास हो रहा है ये। फिर हमने प्लानर लिया, प्लानर क्या किया, इधर प्लानर ऊपर भी ले सकते हैं, ऐसा भी ले सकते हैं, लेकिन यहां भी, भी तो ले सकते हैं, यहां पर भी तो ले सकते हैं, तो सबके अलग अलग नाम बना दिए, secant planar, oblique cylindrical, cylindrical, और ये सबका काम एक ही है। सब एक चीज अगर आप समझ गए ना कि ये जो पॉइंट है अर्थ पे, आप जहां रहते हैं, वो प्लेन जब पे किस तरीके से आएगा और प्लेन को खोलेंगे तो वो कैसे दिखाई देगा, ये चीज है। तो यहां पर एक चीज इंपॉर्टेंट बताने की है कि जितने भी projection हैं वो कोई ना कोई चीजें खो देते हैं। खो देते हैं मतलब कई ऐसे projection होते हैं जो एरिया सेव करते हैं, शेप, साइज और डायरेक्शन का लॉस हो जाता है उसमें। कई ऐसे projection हैं जो शेप सेव कर लेते हैं, मतलब आपको जब, जब आप मैप खोलेंगे और उसके बाद आप ग्लोब को देखेंगे तो आप देखेंगे शेप बिल्कुल सही है, लेकिन उसका एरिया बिगड़ जाएगा, एरिया कम हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, साइज बिगड़ जाएगा, या डायरेक्शन चेंज हो जाएंगे। कई ऐसे होते हैं जिसमें डायरेक्शंस आपको सही मिलेगी, ये चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। तो कोई भी ऐसा projection सिस्टम नहीं है जिसमें आपको वैसा ही मिल जाए जैसे थ्री डी से टू डी मिलेगा, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। थ्री डी से टू डी में आप कन्वर्ट करेंगे तो आपको लॉसेस होंगे, तो कौन सा आपको लॉस करना है, कौन सा आपको सेव करना है, उस हिसाब से projection डिसाइड होते हैं। ठीक है जी, तो मैं आपको ये projection दिखा रहा हूँ, इसको देखिए आप, ये अलग-अलग टाइप के projection है, इतने सारे हैं कि इसको, इसको हम अभी तो डिस्कस नहीं कर सकते, बहुत टाइम लग जाएगा। और यहाँ पर देखें इस इसमें जैसे इक्वी रेक्टेंगुलर है, इसमें क्या है, सिलेंड्रिकल है जैसे मैंने आपको समझाया, लेकिन ये इक्वी डिस्टेंट है। मतलब आप अगर ग्लोब पे लेंथ नापेंगे और इस मैप पे लेंथ नापेंगे तो बराबर आएगी, लेकिन अगर आप एंगल नापने लगे तो तो अलग आ जाएगा। ऐसी अलग-अलग तरीके की चीज़ें ये सेव करते हैं और ऐसे तमाम तरीके के projection हैं। ये देखिए इतने सारे projections हैं, इतने सारे projections हैं। तो जब आप अगर आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहेंगे, समझना चाहेंगे तो उस पर और डिस्कस किया जाएगा। लेकिन अल्टीमेट बात यह है कि अलग-अलग डेवलपेबल सरफेस होते हैं। नॉर्मली हम सिलेंड्रिकल, सिलेंडर, कोन और प्लेन लेते हैं और उसके बाद हम थ्री डी को टू डी में प्रेजेंट करते हैं। चलिए साहब, ये बात हो गई projections की। धन्यवाद।